और याद रखना दोस्तों, भाग्य कोई लिखा हुआ दस्तावेज नहीं है, इसे तो रोज रोज मेहनत करके लिखना पड़ता है।
नमस्कार, मैं रणवीर चौधरी स्वागत करता हूं आपका रिम परिवार में। अगर आप भी हैं बेरोजगार, अगर आप भी करना चाहते हैं किसी कंपटीशन की तैयारी, तो आपके लिए ये तीन चैनल बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, जिसमें रिम क्लासेस अपना मेन चैनल, जिसपे कंपटीशन की नई वैकेंसीज की कंप्लीट जानकारी, एग्जाम की स्ट्रेटेजी कंप्लीट और मोटिवेशन की क्लासेस, rim defence academy, किसी भी प्रकार का डिफेंस का फिजिकल तैयारी अगर आपको करना है, और RIM Classes Online आपको रिटन एग्जाम की कोई भी तैयारी करने के लिए, और अगर आपको तैयारी करनी है एप्लीकेशन डाउनलोड करके तो प्ले स्टोर पे एप्लीकेशन है rim defence academy.
दोस्तों आज अपन बात करेंगे सारे प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए, जिसमें स्पेशली मेरा ध्यान रहेगा Rajasthan police constable, Rajasthan police sub inspector, vanpaal one रक्षक। इसके अलावा army, airforce, नेवी या डिफेंस की कोई भी तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो उसके लिए स्टार्टिंग कैसे आपको करनी है उसके बारे में मेरे टिप्स वाले वीडियोस की एक सीरीज के रूप में वीडियो होंगे, जिसमें आज पहली क्लास है, ये फर्स्ट क्लास आज मैंने रखी है। आपने अगर पहले अगर इस चैनल को नहीं देखा है तो आज से अगर आप फॉलो करते हैं तो आप भी अपनी तैयारी अच्छी बना सकते हो। आपको मैं एक चीज और बता दूं कि पढ़ाना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पढ़ा कोई भी सकता है, कई जगह आपको यूट्यूब पे क्लासें मिल जाएंगी, लेकिन पढ़ने के लिए जो तैयार करता है, जो आपको बार-बार मोटिवेट करता है, जिससे आपको एक एनर्जी मिलती है, जिससे आपको एक सही गाइडेंस मिलती है, वो लोग बहुत कम होते हैं। उनको जरूर आप फॉलो करिए। मैं ये नहीं कहूंगा आपको कि आप मुझे फॉलो करिए। अगर मेरी आवाज से अगर आपको मोटिवेशन मिलता है, अगर आपको मेरी प्लानिंग जो आपके लिए मैं बताता रहता हूं वो अगर आपको अच्छी लगती है तो आप नियमित रूप से मुझे फॉलो कर सकते हैं। और इसमें मैं एक सीरीज के रूप में आपके लिए वीडियोज रखूंगा, जिसमें हर एक चीज स्टार्टिंग से लेके अंत तक कैसे कैसे आपको पढ़ाई करनी है, और साथ साथ आपके लिए क्लासेस भी इस चैनल पर लगातार आपके लिए सिर्फ और सिर्फ क्लासेस मिलने वाली हैं। तो जो बच्चे आज पहली बार चैनल पे हैं, जो बच्चे आज मुझे पहली बार सुन रहे हैं, वो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे आने वाले मेरे सारे वीडियोज आप तक पहुंच पाएं। जो मेरे नियमित स्टूडेंट हैं, जिन्होंने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है चैनल को, वो वीडियो को लाइक करिए और उसके बाद में पूरा देखिए, आपके लिए भी इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज मिलने वाली है। सबसे पहले आपको पूरी चीजों को समझना है। आज पहला जो पॉइंट मैंने लिया है कि प्रोसेस की पूरी जानकारी। अब ये प्रोसेस क्या होता है, प्रोसेस मैं आपको बता दूं, अगर आप राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो आपको यह पता होना चाहिए कि उसका पूरा प्रोसेस क्या होता है। सबसे पहले उसमें रिटन एग्जाम होगा। रिटन एग्जाम होने के बाद में कितने बच्चों को फिजिकल के लिए कॉल किया जाएगा, फिजिकल में फिर क्या-क्या होगा, फिजिकल के बाद में फिर मेरिट कैसे बनेगी, मेडिकल में क्या-क्या होता है और कितनी कट ऑफ रहती है, पिछली बार क्या कट ऑफ रही है, कब वैकेंसी निकलती है, अगली वैकेंसी कब निकलेगी, ये सारी चीजें होती है प्रोसेस का हिस्सा।
ये आपको जो भी आप तैयारी कर रहे हो उसका आपको सबसे पहले पता होना चाहिए। बहुत से बच्चों के साथ ऐसा होता है कि वो अधूरी जानकारी के साथ अपनी तैयारी शुरू करते हैं। कोई दूसरा उसका साथी constable की तैयारी कर रहा है, हम भी प्लान करते हैं कि मुझे भी constable का फॉर्म अप्लाई करना है, जबकि हमें आगे का कोई प्रोसेस पता नहीं है। तो जब तक प्रोसेस पूरा पता नहीं है ना, तब तक हम उस एग्जाम में फाइनल तक नहीं पहुंच सकते। हम एक स्टेप पास करेंगे, अगले स्टेप में हमें फिर असफलता मिल सकती है या तीसरे स्टेप में असफलता मिल सकती है। तो जो भी आप एग्जाम का प्लान कर रहे हो, जो भी आप तैयारी कर रहे हो, उसका प्रोसेस आपको सबसे पहले पूरा पता करना है। मैं अगले वीडियोस में आपको हर एक इन वैकेंसीज का प्रोसेस कंप्लीट करा दूंगा कि आपको constable में क्या प्रोसेस है, SI में क्या प्रोसेस है, वनपाल वन रक्षक में क्या प्रोसेस है, army में पूरा क्या प्रोसेस होता है, airforce में क्या प्रोसेस होता है। तो ये सबसे पहले आपको प्रोसेस की पूरी जानकारी रखनी है। उसके बाद दूसरी चीज, आपने प्रोसेस पूरा पता कर लिया तो उसके बाद में आपको रिटन एग्जाम का जो सिलेबस है या फिजिकल का जो सिलेबस है कंप्लीट, वो भी आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। मैं तो ये कहता हूं कि आपको पूरी जानकारी उसकी जब तक सिलेबस की नहीं है तब तक आप उसमें आपको अंदाजा ही नहीं होगा। चाहे आप कोचिंग कर रहे हैं, चाहे आप यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं, चाहे आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, जब तक आपको सिलेबस का नहीं पता होगा तब तक हम क्या पढ़ेंगे। दूसरा कुछ भी पढ़ाता रहेगा, कुछ भी बेवकूफ बनाता रहेगा, हमें यह भी नहीं पता चलेगा मेरे कितनी चीजें, मेरी कितनी तैयारी मेरी हो गई, कितनी तैयारी मेरी आगे बची हुई है। तो सिलेबस हमें वर्ड टू वर्ड याद होना चाहिए, उसको लिख लीजिए, बोल बोल के याद कर लीजिए कि मुझे हिस्ट्री में क्या क्या पढ़ना है, ज्योग्राफी में क्या क्या पढ़ना है, मैथ्स में क्या क्या आएगा, रिजनिंग में कौन कौन से टॉपिक हैं, जिससे हमें कॉन्फिडेंस रहे कि मेरी अब तक कितनी तैयारी हो गई और कितनी तैयारी मुझे और करने की जरूरत है। जिस स्पीड से मैं रोज पढ़ता हूं, क्या इस स्पीड से मैं पूरे टॉपिक्स एग्जाम तक क्लियर कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, लास्ट में मुझे रिवीजन के लिए टाइम मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो ये हमें तभी पता चलेगा जब हमें सिलेबस की पूरी जानकारी होगी। तो ये भी सबसे पहले होना चाहिए। उसके बाद आपको संतुलित पुस्तकों का चयन करना है। संतुलित पुस्तकों से मतलब होता है कि बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनके पास बहुत किताबें होती हैं, एक ही सब्जेक्ट की दो दो तीन तीन किताबें रखते हैं और पढ़ते कुछ भी नहीं है। तो ऐसे संतुलित पुस्तकों का चुनाव करना है कि न तो किताबें आपके पास कम होनी चाहिए न ज्यादा होनी चाहिए। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनके पास किताबें होती ही नहीं है, एक गाइड कोई खरीदते हैं, चाहे SI की बात कर लो चाहे constable की बात कर लो, कोई सी एक गाइड लेते हैं मार्केट से और उसी को पढ़ते रहते हैं, उसी में सारा सब्जेक्ट उसी में कवर होता है। तो आजकल बेटा वो टाइम नहीं रहा जिसमें एक गाइड पढ़ के नौकरी मिल सकती है। आपको हर एक पार्ट के लिए अलग अलग बुक्स की जरूरत पड़ती है, चाहे कोई सा भी एग्जाम आप पास कर रहे हैं, तो वो आपको पहले से पता होना चाहिए। इस चैनल के माध्यम से मैं आपको हर एक इन वैकेंसीज के बारे में सारी चीज समझाने वाला हूं कि अगर constable की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास कौन कौन सी किताबें होनी चाहिए, SI के लिए आपको कौन सी बुक्स पढ़नी है, वनपाल वन रक्षक के लिए कौन कौन सी पुस्तकों का आपको चुनाव करना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसका भी आप ध्यान रखिए। इसके बाद में नेक्स्ट है कि अध्ययन की शुरुआत।
ये भी सबसे इंपॉर्टेंट है। सारे पॉइंट्स मैंने आज बहुत इंपॉर्टेंट लिए हैं जो आपको पहले से पता होनी चाहिए। तो अध्ययन की शुरुआत में मतलब ये होता है कि हमें स्टार्टिंग में अध्ययन की शुरुआत धीरे धीरे करना चाहिए। बहुत से बच्चे हैं जो जोश में आते हैं, एक दिन में ही दस घंटे बारह घंटे से पढ़ना शुरू करते हैं और वो जोश ज्यादा दिन तक नहीं रहता है। उसके पीछे एक कारण होता है, क्योंकि सारे लोगों के पास जो चौबीस घंटे का टाइम होता है उसमें से हम वो काम कर रहे होते हैं जो हमें करने में मजा आता है। तो अब तक अगर हमने पढ़ाई शुरू नहीं की है, अब तक हम पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, तो उस उस टाइम में कुछ ना कुछ दूसरा काम कर रहे हैं और उस काम में हमें मजा आ रहा है। अब अगर हम ये चाहें कि उस मजा आते हुए काम को छोड़ के हम पढ़ाई करना शुरू करें जिसमें हमें मजा नहीं आता है, जिसमें हमें सबसे ज्यादा जोर आता है, तो वो बैलेंस होना इस मानव शरीर के लिए थोड़ा सा असंभव होता है। मानव शरीर की बहुत बड़ी विशेषता होती है कि ये बड़े चेंज स्वीकार नहीं करता है। तो बड़ा चेंज आठ दस घंटे पढ़ने का प्लान आपको नहीं करना है शुरुआत के अंदर, और ऐसा करने वाले बच्चे उसको ज्यादा दिन तक फॉलो नहीं कर पाते हैं, ज्यादा दिन तक रेगुलर नहीं रख पाते हैं और उससे फिर उनकी पढ़ाई पूरी तरह डिस्टर्ब होती है। इससे अच्छा है कि आप दो घंटे से तीन घंटे से शुरुआत करिए, आप जो दूसरे काम कर रहे हैं वो भी लगातार करते जाइए, उनसे टाइम धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा निकालिए और उसको धीरे धीरे पढ़ाई में लगाइए। अगले एक वीक के बाद में तीन घंटे की बजाय चार घंटे करिए, फिर पांच घंटे करिए, छह घंटे करिए, सात घंटे करिए, और ऐसे धीरे धीरे पढ़ाई का टाइम बढ़ाना है। इस तरह से शुरुआत करनी है। तो ये विशेष ध्यान रखिए। वैसे इन टॉपिक्स के बारे में ये जो हेडिंग्स जो लिए हैं मैंने, इनके बारे में मेरी अलग-अलग एक एक क्लास और अलग से भी आएगी जिसमें मैं आपको हर एक चीज समझाने की कोशिश करूंगा। आज सिर्फ ये इंट्रोडक्शन वीडियो है, मेरा पहला वीडियो इस चैनल पे, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि आपको इस तरह से इन चीजों का ध्यान रखना है। इसके बाद फिर पुराने पेपर्स का जरूर अध्ययन करना है। पुराने पेपर्स का बहुत से बच्चे अध्ययन नहीं करते हैं, सिर्फ और सिर्फ यहां तक अगर हमने सब कुछ कर लिया और उसके बाद में अगला जो स्टेप है उसमें सबसे पहले किताबें पढ़ने से पहले हमें पुराने जो पेपर्स हैं उस एग्जाम के, चाहे SI का है तो SI के एग्जाम, constable के है तो constable के, forest guard के है तो forest guard के, वो पुराने पेपर्स अब तक जितने एग्जाम्स हुए हैं वो कहां से मिलेंगे? मार्केट में भी आपको मिलते हैं, इसके अलावा आपको वेबसाइट पे भी मिल जाएंगे। जो जिस डिपार्टमेंट ने वो वैकेंसी निकाली है वो भी कई बार वो क्वेश्चन पेपर डालते रहते हैं, तो आप सोशल मीडिया के माध्यम से भी ले सकते हैं और आप मार्केट से भी अनसोल्ड और सोल्ड पेपर्स जो आते हैं उस एग्जाम के, वो एक किताब के रूप में मिलेंगे, वो भी आप लेके उनका जरूर अच्छे से अध्ययन करिए। उनका अध्ययन करने से, उन पुराने पेपर्स को देखने से आपको दो तीन चीज क्लियर होंगी। पहली चीज, आपको क्वेश्चंस का लेवल पता चलेगा कि किस टाइप के क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं, और उसके बाद में जब आप उसके कट ऑफ देखोगे तो आपको अपनी तैयारी का अंदाजा लगेगा कि मेरी तैयारी अब तक कैसी है। जब तक आप क्वेश्चंस पुराने पेपर्स नहीं देखोगे तब तक आपको यह भी नहीं पता चलेगा कि मैंने कितनी तैयारी कर ली, कितनी कट ऑफ रहती है, मैं कितना उससे दूर हूं, और जिस स्पीड से मैं पढ़ रहा हूं उसी स्पीड से उस कट ऑफ को मैं पार कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। और याद रखना, हर साल कट ऑफ है वो हर एक कंपटीशन की बढ़ती रहती है, कभी भी कम नहीं होती है।
तो इन सारी चीजों पे हमें जब तक हम विश्लेषण नहीं करेंगे, पुराने पेपर्स का जब तक हम अध्ययन नहीं करेंगे, कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कौन सी बुक है जो ज्यादा क्वेश्चन कवर करती है, जिससे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये सारी चीजें हमें पुराने पेपर्स का एक बार नहीं बार बार अध्ययन करना है, बार बार प्लानिंग करनी है। क्योंकि कोई भी काम दोस्तों अगर आपको अच्छे से करना है ना तो उसके लिए प्लानिंग सबसे बेस्ट होती है। और याद रखना, ना कोई संघर्ष ना कोई तकलीफ, तो क्या खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। तो ये काम कोई आसान काम नहीं है। कंपटीशन एग्जाम्स अगर पास करना है तो ये आपको एक प्लानिंग पूरी करनी पड़ेगी। और हमारे अंदर एक सबसे बड़ी कमी और होती है कि हम चीजों के बारे में पता ज्यादा करते हैं और उन पे काम कम करते हैं। आपको ये चीज ध्यान रखना है कि हमें पता करने के लिए ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। जब आपने मेरे ऊपर विश्वास किया है तो ये सारा काम मेरा है, आपको सिर्फ जितना बताया जाता है उतना ही काम करना है। तो आज का हमारा काम ये पांच पॉइंट्स पे विचार करना है और उसके बाद में नेक्स्ट वीडियो में अपन बात करेंगे कि आपको एक एक चीज पे काम कैसे करना है, एक एक चीज पे किस तरह से हमें तैयारी का प्लान करना है। तो नेक्स्ट वीडियो में अपन ये बात करेंगे। कैसी लगी मेरी दी हुई जानकारी? अगर अच्छी लगी है तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके मुझे भी बताइए कितना फायदा आपको इस चैनल पे मिल रहा है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, thank you, धन्यवाद।
rim defence academy की अनुभवी टीम के साथ अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से rim defence academy ऐप।